अपनी बात कहना चाहता हूँ जितसे जिले का भला होगा और बुदिलखंड का कल्याण होगा मानी हमारे मुखमंद्र जी का आशीरवाद हम सब पर हमेशा रहता है जब कभी भी हम कोई काम लेकर जाते हैं उनके पास तो सहर्स आशीरवाद दे करके उस काम को पूरा करना का काम करते हैं मैं दमो की बुदलखंड की धर्ती के लिए और दमो के लिए उनसे एक निवेदन करना चाहता हूँ और मेरे इस निवेदन से आप सब अगर सहमत हो तो बहुत जोड़दार ताली बजा के उस समय स्वागत करिएगा मानि पहला पडेल जी अफसान सत थे तोनों ने एक योजना बनवाई थी और उस योजना में जो आपने देखा होगा सुना होगा कैन बेतवा लिंक परियोजना की तीसरे जो चरर था उसमें हमारे हटा विदान समा के पटेरा के पास में ब्यार्मा नदी पर एक डेम बनना था मैं मानी मुखमंद्री से निवेदन करना चाहता हूँ और आगरे करना चाहता हूँ कि दमों के लिए अगर उनका आशीरवाद हो गया तीसरी जो हमारी डेम है ब्यार्मा नदी पर वो बन जाएगा तो चार लाग हेक्टेर की सिचाई होगी और उसमें बहुत कम लागत में वो काम होने वाला है मेरा मानी मुखमंद्री जारी इतना ही निवेदन है कि ब्यार्मा नदी पर तीसरा डेम बना करके और हमारे बुंदेल घंड के लिए दमों के लिए चार लाग हेक्टेर सिचाई का आशीरवाद देंगे बहुत-बहुत धन्यवाद में बहुत समय नहीं लेना चाहता क्योंकि मानी मुखमंद्री जी को दूसरे कारकरमों में जाना है आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत स्वागत और एक बार जोड़दार ताली बजा करके समर्थन कर दीजिए इस बात का कि आप डेम में बनवाना चाहते हैं, जिससे यहाँ पर बुंदेल खंड में दमों में सिचाई पूरी भरपूर होगी, बहुत-बहुत धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत स्रीकृष्णा युनिवर्सिटी छतरपूर, दि हाई टेक युनिवर्सिटी इन सेंट्रल इंडिया, बुदेल खंड के लिए गौरप की बात है कि अब छतरपूर में हम आपको देंगे विश्विश्तरिये एजुकेशन सिस्टम और वर्ल्ड क्लास इंफस्टरक्शर, को महानगरों में होने वाली परिशानी से बचे, क्योंकि कोरोना ने हमें सिखा दिया है कि हम महानगरों में सुरक्षित हैं, या अपने शहर और घर में, इसलिए स्रीकृष्णा विशुद्याले, आपको देगा, राश्टी सिक्षा नीती 2020 के अनुसा, तैयार पाचक्रम, औ कॉर्स में परबूश के असाँ